हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फीटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये जितने भी सारे जो क्वेश्चंस रहने वाले हैं सभी जो sk_jha जो सर हैं इन्हीं के बुक से लिया गया है और ये सेट 27 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 26 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का link इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस माइक्रोमीटर का प्रयोग अंदरूनी मापों को मापने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि इनसाइड माइक्रोमीटर का। और ये जो प्रश्न जो है 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो इनसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग करके अंदरूनी माप को मापा जाता है। अगला है, इनसाइड माइक्रोमीटर में you frame तथा रैचेट नहीं होता है। अगला है, थिम्बल के ऊपर रैचेट के स्थान पर फिक्स्ड एनविल होता है। अगला है, इसमें स्लिप के ऊपर थिम्बल होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से कौन सी सावधानी इनसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग करते समय बरतनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपरोक्त सभी। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से ये जो प्रश्न जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो कौन कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए तो देख लेते हैं। तो रीडिंग लेने से पहले माइक्रोमीटर की जीरो रीडिंग चेक करना चाहिए। अगला है, माइक्रोमीटर को कटिंग टूल जो होता है, कटिंग टूल उसके साथ नहीं रखना चाहिए। अगला है, माइक्रोमीटर का प्रयोग कभी भी घूमती मशीन पर नहीं करना चाहिए। अगला है, गहरी माप लेने के लिए इनसाइड माइक्रोमीटर को हैंडल में चूड़िए भली भांति प्रयोग करना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है question number third, metric vernier outside micrometer का लीस्ट काउंट क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि 0.01 mm होता है। और ये जो प्रश्न जो है 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो मीट्रिक वर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना होता है? तो 0.01 mm होता है। अगला है वर्नियर कैलिपर के द्वारा बाहरी, आंतरिक तथा गहराई तीनों प्रकार के माप ले सकते हैं। अगला है वर्नियर कैलिपर का आविष्कार फ्रांस के एक वैज्ञानिक पेरी जो वर्नियर हैं उन्होंने किया था। अगला है वर्नियर कैलिपर का जो लीस्ट काउंट जो होता है वो होता है 0.02 mm होता है। फ्रेंड्स, मैंने लिस्ट काउंट पे वीडियो बना रखा है, अगर आप लोगों को देखना है तो जाकर देख सकते हैं कि कौन से टूल्स का कितना लिस्ट काउंट है, जो कि आपको खजाना वीडियो के नाम से मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, निम्न में से वर्नियर डेप्थ गेज का लिस्ट काउंट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 0.02 mm है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्नियर डेप्थ गेज का लीस्ट काउंट 0.02 mm होता है। अगला है वर्नियर डेप्थ गेज का प्रयोग किसी जॉब की गहराई या बोर की लंबाई मापने में किया जाता है। अगला है इसका अल्पतमांक कितना होता है? तो 0.02 mm होता है। अगला है वर्नियर डेप्थ गेज के हेड में ही एक बेस और मूवेबल जा जुड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग गहराई की मापों को सूक्ष्मता से मापने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि डेप्थ माइक्रोमीटर का। और ये जो प्रश्न जो है 2002 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो डेप्थ माइक्रोमीटर का प्रयोग गहराई की माप को सूक्ष्मता में मापने के लिए किया जाता है। अगला है इसका प्रयोग किसी ग्रूव की गहराई मापने में किया जाता है। अगला है अधिक गहराई ग्रूव की माप लेने के लिए इसके साथ एक्सटेंशन रॉड का प्रयोग करते हैं। अगला है इसका अल्पतमांक 0.01 mm होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, निम्न में से किसके द्वारा वर्नियर हाइट गेज का साइज निर्दिष्ट किया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बीम की ऊंचाई से। और ये जो प्रश्न जो है 2003 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो बीम की ऊंचाई के द्वारा वर्नियर हाइट गेज का साइज निर्दिष्ट किया जाता है। अगला है लेइंग आउट करते समय वर्नियर हाइट गेज का प्रयोग सरफेस प्लेट पर करना चाहिए। अगला है वर्नियर हाइट गेज का अल्पतमांक 0.02 mm होता है। अगला है इसके द्वारा मार्किंग करते समय ऑफसेट स्क्राइबर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है question number 7, vernier height gauge के द्वारा मार्किंग करते समय कार्य को क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि एंगल प्लेट के द्वारा आश्रय देना चाहिए। और ये जो प्रश्न जो है 2018 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्नियर हाइट गेज के द्वारा मार्किंग करते समय कार्य को एंगल प्लेट के द्वारा आश्रय देना चाहिए। अगला है वर्नियर हाइट गेज की साइज की बीम की ऊंचाई द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है। अगला इसके द्वारा मार्किंग करते समय ऑफसेट स्क्राइबर का प्रयोग किया जाता है। अगला है वर्नियर हाइट गेज का अल्पतमांक 0.02 mm होता है। अगला है वर्नियर हाइट गेज दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा होता है? एक होता है फिक्स्ड वर्नियर हाइट गेज होता है और एक होता है एडजस्टेबल वर्नियर हाइट गेज होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, वर्नियर प्रवण चांदा मापता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि 1 डिग्री का 12वां भाग मापता है। और ये जो प्रश्न जो है 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्नियर प्रवण चांदा 1 डिग्री का 12वां भाग मापता है। अगला है इसका अल्पतमांक 5 मिनट होता है। अगला है माप लेते समय प्रायः स्टॉक को रेफरेंस यानी कि बेस सरफेस लेते हैं। अगला है वर्नियर वेबल प्रोटेक्टर के किनारे 45 डिग्री तथा 60 डिग्री कोण पर होता है। अगला है जिसे न्यून कोण भी कह सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, शुद्धता अधिक होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि डिजिटल कैलिपर में शुद्धता अधिक होती है। और ये जो प्रश्न जो है 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो अधिक शुद्धता डिजिटल कैलिपर में होती है। अगला है डिजिटल कैलिपर से रीडिंग लेने यानी कि रीडिंग लेना डायल कैलिपर से रीडिंग लेने से भी आसान होती है। अगला है इसमें वर्नियर स्केल के स्थान पर स्क्रीन होती है। नाम से ही पता चल रहा है कि डिजिटल तो स्क्रीन तो होगा ही। अगला है जैसे जैसे हम डिजिटल वर्नियर कैलिपर को खोलते हैं स्क्रीन पर कैलिपर्स की दूरी प्रदर्शित होती रहती है। अगला क्वेश्चन है question number 10, universal bevel protractor का सिद्धांत निम्न में से किसके बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि वर्नियर वेबल प्रोटेक्टर के बराबर होता है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो यूनिवर्सल वेबल प्रोटेक्टर का सिद्धांत वर्नियर वेबल प्रोटेक्टर के बराबर होता है। अगला है वर्नियर वेबल प्रोटेक्टर के डिस्क पर मेन स्केल डिवीजनें बनी होती है। अगला है वर्नियर वेबल प्रोटेक्टर के किनारे 45 डिग्री तथा 60 डिग्री कोण पर होता है। अगला है vernier bevel protractor main scale तथा वर्नियर स्केल में अंतर के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का link इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि इसमें वैसे वैसे टॉपिक्स को लिया गया है जहां से प्रश्न जो है वो डायरेक्टली पूछा ही जाता है। और यहाँ से 5 से 6 नंबर तो आपके पक्के हर एक एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। ओके फ्रेंड्स, और ये सभी ट्रेडों के लिए, इसलिए एग्जाम से पहले इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। Okay friends, thanks for watching.